राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के शाहीन बाग में नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में लोगों का प्रदर्शन थमने का नाम नहीं ले रहा है। यही वजह है कि शाहीन बाग में सीएए के खिलाफ पिछले बावन दिन से धरना जारी है। वहीं दिल्ली पुलिस ने पिछले दिनों हुई फायरिंग के बाद शाहीन बाग में अब सुरक्षा और कड़ी कर दी है। सोमवार शाम को पूरे इलाके में रैपिड एक्शन फोर्स की तैनाती कर दी गई है। इसके साथ ही सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ के जवान भी शाहीन बाग पहुंच गए हैं। आपको बता दें कि शाहीन बाग में पिछले बावन दिन से सीएए और एनआरसी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन जारी है। प्रदर्शनकारियों ने सरकार से नागरिकता संशोधन कानून वापस लेने की मांग पर अड़े हैं। उनका साफ कहना है कि जब तक सरकार यह कानून वापस नहीं लेती तब तक वह शाहीन बाग में डटे रहेंगे। प्रदर्शन वाली जगहों के नजदीक दोनों तरफ मेटल डिटेक्टर लगा दिए गए हैं, जबकि वहां से गुजरने वाले लोगों की तलाशी लेने के साथ ही उनका सामान भी चेक किया जा रहा है। Bureau report, Dabang news.